नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सबों का थिंक सेंगुइन के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों एसएससी का नोटिफिकेशन डिले हुआ, काफ़ी सारी न्यूज आए, तो अब न्यूज आ रहा है ना एसएससी के नए वेबसाइट का क्या फ्रेमवर्क है और एसएससी के नए वेबसाइट कैसे काम करेंगे, उन सारी डिटेल को हम इसमें चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको लाइव करते हुए आपको समझाते जाएंगे। सबसे पहले हम क्रोम ब्राउजर को खोलते हैं और यहाँ पर जो पुराना वेबसाइट है हम वही लिखेंगे, S S C dot N I C dot in. इस पर एक्चुअली वेबसाइट खुलता है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपको कहा गया है, एक नोटिफिकेशन आया है बाईस फरवरी को, launching of new website of commission. शायद इसके वजह से डिले हुआ होगा। तो चलिए देखते हैं, हमने डाउनलोड इसको पहले से किया था, मैं एक बार फिर से इसको डाउनलोड कर लेता हूँ यहाँ पे और इसको रीड करने की कोशिश हम करते हैं। देखिए ये एसएससी के तरफ से आया इंपॉर्टेंट नोटिस है। कहा जा रहा है कि staff selection commission takes pride in announcing the launch of new website which has been made live on सत्रह दो दो हज़ार चौबीस, यानी कि जिसको सत्रह दो दो हज़ार चौबीस को लाइव किया गया था। However the existing website will also continue to accessible through a link on the new website. देखो जो आपका पहले से वेबसाइट है जैसे S S C dot N I C dot in, वो भी चलेगा, लेकिन उसके लिए न्यू वेबसाइट पर उसका लिंक दिया रहेगा, उसी के थ्रू आप जाएंगे। जैसे आप ये देखेंगे कि एसएससी के जो न्यू वेबसाइट जैसे S S C dot N I C dot in, इससे पहले भी एक वेबसाइट था, तो एसएससी के उस पोर्टल के ऊपर में लिखा रहता है एसएससी ओल्ड वेबसाइट, ठीक है। जैसे मैं आपको दिखाने का प्रयास करूं तो इधर से मैं डायरेक्ट अगर दिखाने का प्रयास करूं तो एक मिनट दोस्तों, यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है एसएससी ओल्ड वेबसाइट, जिस पे हम लोग काम कर रहे थे, हम लोग का ईमेल आईडी वगैरह सब था। देखिए एसएससी ओल्ड वेबसाइट, ये आपका पुराना वाला वेबसाइट है, ठीक है। और दोस्तों हम लोग अभी किस पे काम कर रहे थे, नए वाले वेबसाइट पे, ठीक है। ये हमारा नया वेबसाइट था। अब जो है आगे क्या कहा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, आगे कहा जा रहा है all candidates are advise to do fresh one time registration, ठीक है। मतलब फ्रेश वन टाइम रजिस्ट्रेशन का मतलब जो आपने रजिस्ट्रेशन किया वो पहले वाला, उसको छोड़ के आप नया रजिस्ट्रेशन करेंगे। जैसे आप क्या देखते हैं सीडीएस में, एनडीए में अब ओटीआर आ गया है, मतलब वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा। On the new website of the commission, जो न्यू वेबसाइट कौन है, H T T P S S C government dot in, as O T R previously done on earlier version of commission website, okay. जैसे आप उस पर भी करते हैं, नाम, एड्रेस, फादर्स नेम, ये वगैरह सब भरते हैं। कह रहा है कि एग्जाम्पल जो H T T S S C dot N I C dot in पे था ना, वो स्टैंड्स नल एंड वॉइड, अब वो नल और वॉइड हो जाएगा, मतलब वो खारिज हो जाएगा, क्या उस पर काम नहीं होगा, हम ये भी चेक करेंगे दोस्तों, ठीक है। The details instruction for one time registration may be see under section for candidates special instruction, instruction for filling O T R, मतलब कि ये उसमें दिया हुआ होगा। देखिए हमने ये समझा, इसमें एक समरी अगर करने की कोशिश हम करें तो ये कह रहे हैं कि जो पिछले आपका रजिस्ट्रेशन था वो नल और वॉइड हो जाएगा, नए वाले में आप रजिस्टर करेंगे तभी उस पर आपका काम करेगा, ठीक है। चलिए हम वो देखते हैं एसएससी के इसके दिए गए इंस्ट्रक्शन के हिसाब से हम इसको कॉपी कर लेते हैं, H T T P S S C, ठीक है, गवर्नमेंट डॉट इन। ये इसको कॉपी करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, क्रोम ब्राउजर में जाते हैं, न्यू गूगल क्रोम को खोलकर यहाँ पर कॉपी कर देते हैं हमने जो लिंक को किया, ठीक है।
तो हमारे सामने ये वेबसाइट खुल के आ जाएगा। एक बार इसको फ्रेश कर लेते हैं, ठीक है। देखिए ये नया पोर्टल है एसएससी का, खुल के आ गया ठीक उसी प्रकार से, लेकिन ये थोड़ा अच्छा दिखता है। हम इसको डेस्कटॉप में कर लेते हैं ताकि और हमें क्लियर हो सके। रिसेंट टैब डेस्कटॉप साइट थोड़ा बड़ा दिखेगा, ठीक है दोस्तों। एक बार इसको रिफ्रेश करने दीजिए। Okay, so here we have the website. Okay, और यहाँ पर सारे चीज़ दिए हैं, जैसे final vacancy for junior Hindi translator, कितने फाइनल वैकेंसी थे, आंसर की, रिजल्ट थोड़ा सा अच्छे ढंग से दिए गए हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर जो हमें क्या कहा गया है कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने के लिए, तो हम क्या करते हैं, लॉगिन और रजिस्टर पे जाते हैं। हम अपना पुराना वाला जो था हम उसको डालते हैं और उसका पासवर्ड डालते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं चेक करके, एक मिनट दोस्तों होल्ड कीजिएगा। तो दोस्तों हमने इस पर ट्राई किया, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड देकर, और कैप्चा मैंने भरा तो वो नहीं खुला। तो दोस्तों हम एक काम करते हैं, रजिस्टर नाउ पे जाते हैं, क्या इसमें नया खास है वो देखते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है one time registration, personal detail, password creation, additional detail, declaration. इतना करने के बाद जो है हमारा कंटिन्यू हो जाएगा। Candidate must very cautiously while filling up one time registration detail, your candidature may get cancel in case incorrect और रॉन्ग इन्फॉर्मेशन फर्निश्ड, ठीक है। मतलब अगर आप रॉन्ग इन्फॉर्मेशन लेकर देते तो वो कैंसिल हो जाएगा। तो ये कुछ था जिसके वजह से शायद हो सकता है डिले हो रहा होगा। यहाँ पर्सनल डिटेल पे आप खोलेंगे इसको, ऐसा नहीं खुलेगा, यहाँ कंटिन्यू करेगा तब आपका खुल सकता है। यहाँ पर ये क्या मांग रहे हैं, do you have Aadhaar card, अगर है तो भरिए, दो बार वेरीफाई कीजिए। आइडेंटिफिकेशन कार्ड सेलेक्ट कीजिए जो आपका है, PAN, voter ID, driving licence, ठीक है, या आपका जो जो कुछ भी है, ठीक है। आ, मतलब अगर आप यहाँ पर आधार कार्ड दे देते तो मुझे लगता है कि ये नहीं पूछेंगे। पर्सनल डिटेल में एक ये, उसके बाद जो है नाम अपना मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट पे, उसके बाद अपना वेरीफाई कीजिए। उसके बाद चेंज अगर नाम करवाए हैं तो वो जैसे जेंडर आप लीजिए, male female, date of birth डालिए, father's name, mother's name verify कीजिए सबको। रोल नंबर, मैट्रिकुलेशन का रोल नंबर आपका कितना था वो लिखिए, रोल नंबर को वेरीफाई कीजिए, किस साल आप पास किए थे वो वेरीफाई कीजिए, कितना हाईएस्ट लेवल ऑफ क्वालिफिकेशन है, मोबाइल नंबर है उसको लिखिए। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कीजिए, तब अगला प्रोसेस आपका आएगा। वो अगला प्रोसेस है पर्सनल डिटेल आप भर दिए, पासवर्ड क्रिएशन पे आएगा, ठीक है। और उसके बाद आएगा एडिशनल डिटेल और डिक्लेरेशन पे अंतिम में आएगा, तब आपका नया पासवर्ड बनेगा और मुझे लगता है यहाँ पर तब आपका वो रजिस्टर होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ था, आप ट्राई करके देखिएगा, अगर ऐसा पॉसिबल है तो ठीक है, हम भी ट्राई करेंगे। अगर ट्राई करने के बाद हम एक नया वीडियो बनाकर आप तक पहुँचाएंगे। तो ये कुछ रीज़न हो सकता है वेबसाइट के डिले होने में, अगर बताने में कुछ त्रुटि हुआ होगा तो उसके लिए खेद है, लेकिन मैं कोशिश किया हूँ कि जो बेस्ट नॉलेज है आपके तक पहुँचाऊँ, ठीक है। आपको क्या लगता है डिले होने का क्या कारण है, कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you very much for watching this video.